ये 2023 AI का साल रहा AI was on boom, बहुत सारे AI tools आये, services आये and public ने भी बहुत fastly AI को adopt कर लिया जहां पहले public इतनी AI के बारे में aware नहीं थी, इतना use नहीं करती थी, वहीं आज AI का use हर दूसरा इंसान कर रहा है पहले इतने tools नहीं थे, इतने services नहीं थे, लेकिन 2023 में AI was on boom, बहुत सारे tools आये, बहुत सारे services आये, जिसे की आजकल हर को use कर रहा है लेकिन कुछ लोग इसका use कर रहे हैं सही चीजों के लिए और कुछ लोग इसका misuse कर रहे हैं और हाँ well icon press करना नहीं बूले क्योंकि उससे आपको हर वीडियो की notification टाइम पे मिल जाएगी तो अब आपीस आते हैं आज की वीडियो के topic पे आजकल इंटरनेट पे बहुत सारी वीडियो सर्कुलेट होती हैं वाइरल होती हैं लेकिन उनमें से कुछ वीडियो फेक होती हैं लेकिन actual में वो इतनी real होती हैं कि लोग धोका का जाते हैं उनको लगता है कि ये actual वीडियो है जुक्रापल है एक्जांपल के लिए जब एक्चुलेन के वेक्चलेंट वीडियो सर्कुलेट होती है और या ये दो saisy गिद्टलिंग एक है च्पिन您तुक बने वोगता है दो n वीडियो ऐन ग्यांद क्व मिल आग बनी है जसमें सका नाम ही बताब कि यह actual में एक ऐसी technology है जो fake content बनाती है जो defake AI है उसका use किया जाता है ऐसी convincing videos या फिर audio या फिर ऐसे photos बनाने के लिए जिसको देखकर user easily धोका खा जाए और viewers को लगे कि यह actual में real image है या video है या फिर audio है defake AI एक content में एक person को दूसरे person से swap कर सकती है या यह बिल्कुल entirely new content बना सकती है जिसमें वो एक person को कुछ ऐसा करते हुए या कहते हुए दिखा सकती है जो उस person में actual में नहीं किया होती है और यह videos इतनी real होती है कि maximum viewers जो है वो धोका खा जाते हैं और वो उस चीज़ पर विश्वास कर लेते हैं उनको लगता है कि जो person इस audio में वीडियो में या फिर image में है वो actual person है कोई fake person नहीं है और यही defake AI का motive होता है अपने viewers को धोखा देना अपने viewers को वो विश्वास दिलाना कि वो actual में real content ही देख रहे हैं और इसी वज़र से defake AI काफी security concern भी raise कर रहे है क्योंकि लोग defake AI को use करके काफी false information spread कर रहे हैं लोगों की fake videos बना रहे हैं लोगों को defame कर रहे हैं और ऐसा content share कर रहे हैं जो actual में fake है और लोग उस पे विश्वास कर रहे हैं तो यह actual में security concern है जहां एक तरफ कुछ लोग इसका misuse कर रहे हैं लेकिन उसमें जो voice होती है वो defake AI की voice होती है किसी real person की voice नहीं होती है लेकिन इसके बाब जूद काफी fake content create हो रहा है fake videos बना जा रहे हैं false information spread की जा रहे हैं और लोगों को wave coop बना जा रहा है तो यह जाना बहुत जुरूरी है कि कैसे हम identify कर सकते हैं कि fake content कौन सा है कौन सा content है जो defake AI से बना है लेकिन उससे पहले हम यह समझने की कोशिस करते हैं कि यह काम कैसे करता है so defake AI दो algorithm use करता है first one is a generator and second one is a discriminator algorithm basically वो steps होते हैं जो कोई भी एक काम करने के लिए अगर कोई follow करता है तो वो उस काम को कर सकता है for example अगर अभी मुझे light बंद करनी हो तो मैं क्या steps follow करणा सबसे पहले मुझे chair से उठना होगा और फिर मुझे चल के switch के पास जाना पड़ेगा and then मुझे switch press करना पड़ेगा और उसे light off हो जाएगी तो यह जो 3 steps है chair से उठना, चल के switch के पास जाना and switch को press करना इन 3 steps को कोई भी person जो की chair के उपर बैठा है वो follow करेगा तो वो light off कर सकता है इसी तरह से किसी भी problem को solve करने के लिए कोई काम करने के लिए algorithm डिजाइन की जाती है जिसमें की steps बताये जाते हैं कि इन steps को अगर follow किया जाएगा तो हम यह काम कर सकते है defake AI भी इसी तरह से दो algorithm यूज करती है for creating fake content हमें जो output चाहिए होता है उसके लिए generator सबसे पहले एक training dataset create करता है और उसके basis पे initial fake content create करता है और जो discriminator है वो यह analyze करता है कि यह जो created content है वो कितना real है या कितना fake लग रहा है और end में हमें एक realistic video, realistic content जो है हमारे सामने बनके आए generator और discriminator का यह combination एक generative adversarial network बनाता है जिसे short में कहते हैं GAN जब एक defake photo बनानी होती है तो GAN system target के photo को हर angle हर perspective से analyze करता है and video के case में video को हर angle से analyze करता है, video में moments को capture करता है video के अंदर behavioral pattern देखता है, speech pattern देखता है और फिर यह information run की जाती है discriminator में ताकि real photo या video बन सके so defake video दो तरह से बनती है, first one में जो video होती है वो actual में target person की ही होती है लेकिन उसे उस video में ऐसा कुछ कहते हुए या करते हुए दिखाया जाता है जो उसने actual में नहीं किया होता है and second type होती है जिसमें video किसी और की होती है लेकिन जो video में person होता है उसका जो face है वो swap कर दिया जाता है with the target person commonly defake use किया जाता है art की field में, entertainment की field में, लोगों को blackmail करने के लिए जैसे कि आपने AI generated music सुना होगा, उसमें सिर्फ singer की voice यूज की जाती है actual में उस singer ने वो गाना नहीं गाया होता है and कुछ लोग defake AI का use कर रहे है लोगों को blackmail करने के लिए लोगों की inappropriate videos बना दी जाती है या फिर photos बना दी जाते है and उसके basis पे लोगों को फिर blackmail किया जाता है and customer care support में भी कुछ task के लिए defake AI use किया जा रहा है example अगर किसी को अपने account की details आनी है, अपना balance check करना है तो अगर वो bank की customer care में call करता है so जो starting की conversation होती है, वो defake AI को use करके होती है जिसमें जो सामने से voice आती है, वो defake AI use करके बनाई गई होती है अब point आता है कि अगर हमारे सामने कोई ऐसी वीडियो आती है जो defake AI को use करके बनी हो, जो fake हो, तो हम कैसे identify करें तो ऐसी वीडियो में अगर आप देखेंगे, तो face की position जो अन्यूजल हो सकती है coloring unnatural हो सकती है, lightning जो है वो unnatural हो सकती है ऐसे लोग हो सकते हैं, अगर वो blink नहीं कर रहे हैं, so that means video fake है जो audio है वो inconsistent हो सकती है, तो अगर आप ध्यान से आवाज सुनेंगे, तो वहाँ पे आपको inconsistency मिल सकती है जिससे आपको पता लग सकता है कि ये video जो है वो fake है और वैसे ही textual content भी defake AI से बन सकता है, so ऐसे content को आप कैसे पहचान सकते हैं so ऐसे content में spelling mistakes हो सकती है, अगर आपको email पे आ रहा है तो आप email चेक कर सकते हैं आपको जो sender का email है वो suspicious हो सकता है साथ में जिस sender से अगर मालो आपको लगता है कि ये valid sender से आ रहा है जो text का flow है, जो phrasing है message की हो सकता है, जो sender है उससे match नहीं हो रही हो तो इस case में भी पूरे chances है कि वो defake AI से content बना है और ऐसा message हो सकता है जो कि आपके जो normal conversation होती है उससे out of context हो तो उस cases में भी आपता लगा सकते हैं कि ये real person ने नहीं भेजा है किसी और person ने defake AI use करके वो content आपको भेजा है आजकल defake AI का use करके काफी fake content जो है वो create किया जा रहा है और लोगों तक पहुंचाया जा रहा है अगर हम इंडिया की बात करें तो recently रिसमी का मंदाना की एक video circulate हुई थी और वैसे अगर हम international level पर बात करें तो जैसे मैंने आपको पहले भी बताया कि Ukraine के war के time Ukraine के president की video viral हुई थी जिसमें कि वो अपने troops को surrender करने के लिए कह रहे थे इससे पहले facebook founder Mark Chakraburg, US President Joe Biden, Barack Obama, Donald Trump ये सभी defake AI के victim रह चुके हैं हो सकता है इन मेंसे किसी की defake video आपने देखी हो so next time जब आपके सामने ऐसा कोई content आता है जो आपको लगता है defake हो सकता है तो आप इन points को उन video में ये उस text में ढूंड सकते हैं और उससे आपको clear हो जाएगा कि वो actual में defake content है या फिर real content है और अगर आपके सामने actual में कोई defake content आता है तो ये आपकी और ये हमारी सबकी responsibility बनती है कि हम उसे आगे और share ना करें हम और ज़्यादा false information spread ना करें और अगर हम ऐसा कोई tool यूज करते हैं तो वो भी हमारी responsibility बनती है कि हम इस तरह का fake content ना create करें लोगों को बेब कूफ ना बनाएं और इस वीडियो को अपनी family में अपने दोस्तों में सबके साथ share करें ताकि वो भी समझे कि defake है क्या कैसे काम करता है और इससे हम कैसे बच सकते हैं और किन चीजों का हमें ध्यान रखना चाहिए और वीडियो के लिए टेकनलोजी से अब टू डेट रहने के लिए लेटेस्ट टेकनलोजी ट्रेंड के लिए सब्सक्राइब करें दिनेश टेकनिकल कार्ट और थैंक यू सो मच पर वाचिंग